Drama serial sinf e aahan की episode 21 में क्या हुआ, आइए जानते हैं। तो व्यूअर्स, sinf e aahan की 21वीं किस्त से जो पहला तासुर मिलता है वो ये है कि लेडी कैडेट्स की पासिंग आउट सेरेमनी बस जल्द ही होने वाली है। पता है इसका क्या मतलब है? जी हाँ, सही पहचाने आप। इसका मतलब ये है कि अब sinf e aahan भी बहुत जल्द ख़त्म होने वाला है। पिछली किस्त में हमने देखा था कि परिविश सरदार के बेटे को फाइनल शूटिंग कंपटीशन में हराकर किसी भी मर्द कैडेट को हरा देने वाली पहली लेडी कैडेट बन जाती है। ये किस्त भी लास्ट एपिसोड की तरह ही थ्रिलिंग थी, बल्कि इससे भी कहीं ज़्यादा। इसमें कैडेट आरजू कैडेट नेथमी परेरा को रेस्क्यू करती है। असल में होता यह है कि लेडी कैडेट्स को रियल टाइम ट्रेनिंग का एक टास्क दिया जाता है। इस टास्क में उन्हें बिल्कुल असली मैदान जंग जैसा माहौल फराहम किया जाता है और उन्हें पेयर्स में काम करना होता है। उन्हें जंगल बयाबान में एक टीम के तौर पर कैंपेन्स, पलटूनों और बटालियंस में काम करना पड़ता है। इसमें शाइस्ता और सिदरा के कुछ खाना पकाने की कोशिश करने के सीन्स बड़े मज़े मज़े के होते हैं और महजबीन उनसे हर वक्त पूछती रहती है कि खाना टाइम पर मिल जाएगा ना। और सिदरा के बहुत सारे सीन्स तो बहुत ही क्यूट हैं। इन सीन्स में वो देखने वालों को अपनी मासूमियत और क्यूटनेस से बहुत ज़्यादा एंटरटेन करती है। तमाम लड़कियों ने ही मेकअप के ज़रिए कीमोफ्लाज किया होता है सिवाय महजबीन के। राबिया और सिदरा का ये सीन तो बहुत ही मशहूर हुआ, जिसमें राबिया पूछती है कि दुश्मन नज़र आ रहा है और सिदरा जवाब देती है कि हाँ, थोड़ा थोड़ा, लेवल था यार लेवल। और तो और डरपोक राबिया इतनी बहादुर हो जाती है कि सांप को ही मार डालती है। असल में ये लेडी कैडेट्स वापसी पर श्रीलंकन कैडेट्स नेथमी परेरा को जंगल बयाबान में ही भूल जाती है। नेथमी परेरा और आरजू का पेयर होता है, मगर आरजू समझती है कि परेरा पहले ही पहुंच चुकी है। इस गफलत और गैर जिम्मेदारी पर मेजर समिया आरजू को शदीद डांटती और झाड़ पलाती है। वो आरजू को कहती है कि अगर खुदा न खास्ता नेथमी के साथ कुछ बुरा हो गया तो वो नताइज भुगतने के लिए तैयार रहे। इस पर तमाम लेडी कैडेट्स घुप अंधेरे में नेथमी को ढूंढने निकल पड़ती हैं। इधर नेथमी एक गहरी खाई में गिरकर शदीद जख्मी हो जाती है और फिर दिखाया जाता है कि जख्मों से चूर नेथमी लेटी होती है। उसके जख्मों से खून बह रहा होता है। सब उसे आवाज़ें दे रहे होते हैं और वो अपना नाम सुन भी रही होती है, पर उसमें इतनी हिम्मत और ताकत नहीं होती कि इन आवाज़ों का जवाब दे सके और बता सके कि वो कहाँ है।
और इतने में एक सांप उसकी तरफ बढ़ता है। उफ, उस सीन ने तो रोंगटे खड़े कर दिए। ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह जाता है। और फिर आरजू दूसरी कैडेट्स की मदद से इंतहाई बहादुरी से नेथमी को खाई से बाहर निकाल लेती है। नेथमी को बचा लिया जाता है और फौरन हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाता है। और फिर मेजर उसामा नेथमी को उसके अंकल मुजाहिद से मिलवाता है। मुजाहिद नेथमी के वालिद के दोस्त होते हैं, जिनकी टांगें एक फौजी ऑपरेशन में ज़ाया हो जाती हैं। तो कैसा लगा आपको sinf e aahan की 21वीं किस्त का रिव्यू? कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ, वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।